Good morning students and welcome back to the channel yourclasses. Guys, आप लोगों की रिक्वेस्ट, आप लोगों की डिमांड पर हम दोबारा लेकर आ गए हैं कॉमन एरर का सेशन। डे 36 तक हमारा हो चुका था, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 461 तक कर लिए थे कंप्लीट। अब आज के सेशन में हम फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं common errors. Today is day 37 and आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 462 ऑनवर्ड्स। परेशान नहीं होना है, पेशेंस रखना है। क्वेश्चन धीरे धीरे हम बढ़ाएंगे भी। आज भी हमने कुछ क्वेश्चंस बढ़ा के रखे हैं। आज के हम सेशन में 18 क्वेश्चंस करेंगे। धीरे धीरे कोशिश करेंगे कि टाइम हमें और मिले तो हम क्वेश्चंस धीरे धीरे इंक्रीज करते रहेंगे, तो उसके लिए भी परेशान नहीं होना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, vocabulary भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए एंड common errors भी इंपॉर्टेंट है। vocabulary सारे एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो हमने कुछ इस तरीके का स्केड्यूल बनाया है कि जैसे अब आपकी एम डब्ल्यू एफ को होगा कॉमन एरर का सेशन एंड टी टी एस को होगा आपका vocabulary का session. M W F means Monday, Wednesday and Friday को होगा common errors and Tuesday, Thursday, Saturday को होगी vocabulary की क्लास। तो किसी को परेशान नहीं होना है, दोनों ही करेंगे। अब ऑल्टरनेट डेज हो रहा है common errors, इस वजह से हम क्वेश्चंस और भी ज़्यादा इंक्रीज करेंगे, ठीक है। तो एक तरीके से आपका ज़्यादा जल्दी ही कंप्लीट होगा, तो परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, जो भी आपके फ्रेंड अटेंड करते थे पहले या फिर जो भी कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन, क्योंकि जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होगा हमें एक स्टेप आगे रहना है बाकियों से, और आगे आप तभी रह पाएंगे जब आप कॉन्टीन्यूसली प्रिपरेशन करते रहेंगे हमारे साथ। गाइस, common errors बहुत अच्छा तरीका होता है ग्रामर प्रिपेयर करने का, है ना। तो इसी वजह से कॉमन एरर की क्लास किसी को भी मिस नहीं करनी है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर के हुए सेशन। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, 462। रूल्स, रूल्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो रूल्स है। आपको मेरे साथ अपना इवैल्यूएशन भी करना है, क्योंकि ये चीज़ गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अपना इवैल्यूएशन नहीं करोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा आप में इंप्रूवमेंट कैसे आ रहा है। जल्दी से रूल्स बताती हूँ। फॉर एवरी करेक्ट आंसर आपको क्या देना है खुद को, 2 मार्क्स। थोड़ा सा टाइम दूंगी, आंसर उसमें आपको कमेंट करना है, मुझे बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर है। सही आपने दिया है गिवन टाइम में, 10 सेकेंड्स का मैक्सिमम टाइम दूंगी। कुछ छोटे क्वेश्चन होते हैं तो उसमें 5 सेकेंड्स दूंगी। उसमें आपको बताना है कि क्या कौन सा ऑप्शन सही है। अगर आप सही कमेंट करते हो तो 2 मार्क्स आपको अपने नोट करने हैं, गलत दिया है तो माइनस वन। क्लियर है, रूल्स क्लियर है। अब चलते हैं पहले क्वेश्चन पे, 462। The social activist was murder in cold blood. जल्दी से आंसर बताइए। The social activist was murder in cold blood. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, 5 सेकेंड्स का भी नहीं है ये। देखिए इसमें कौन सा टेंस यूज हो रहा है, वॉज। वॉज यूज हो रहा है तो मर्डर क्यों होगा? पास्ट टेंस में जब हमारी बात चल रही है तो मर्डर की जगह क्या हो जाना चाहिए, मर्डर्ड।
ठीक है, the social activist was murdered in cold blood. Option number 2 is the correct answer. बहुत ईजी क्वेश्चन था ये। पास्ट टेंस में पूरा स्टेटमेंट चल रहा है तो पास्ट टेंस में ही होगा वर्ब हमारा। ठीक है, the social activist was murdered in cold blood. Answer जिनने सही दिया था अपना स्कोर नोट करते चलेंगे। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 463 पे। The train will not start until the guard will blow the whistle. Guys कुछ रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट सारे ही रूल्स इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग एक नोटबुक बना लीजिएगा। आपको लग रहा है कोई रूल अगर इंपॉर्टेंट जो छूट रहा है या फिर आपको नहीं याद हो रहा है तो आप उसको नोट कर लेंगे। सिर्फ रूल, क्वेश्चंस की फिक्र नहीं करनी है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ हम प्रोवाइड कराएंगे आपको टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम ग्रुप पे, जिसका नाम है yourclasses. सेशन के बाद आपको पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। बुक है आपके पास तो वेल एंड गुड, क्योंकि किरण बुक की सीरीज चल रही है ये, है ना। अब चलिए क्या होगा 463 का आंसर। मैंने आपको एक रूल बताया था, जब दो इवेंट्स होते हैं, जब दो इवेंट्स फ्यूचर के होते हैं, हम एक ही सेंटेंस में बात कर रहे होते हैं, तो जो उन दोनों इवेंट्स में जो चीज़ पहले होती है, जो इवेंट पहले होता है वो होता है सिंपल प्रेजेंट टेंस में, उसको हम लिखते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस में। और उन दोनों इवेंट में से जो बाद में होता है उसको हम लिखते हैं सिंपल फ्यूचर टेंस में। ये है रूल, नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। सो अब ट्रेन कब तक स्टार्ट नहीं होगी? जब तक गार्ड सीटी ना बजाए। तो पहले गार्ड विसल करेगा तब ट्रेन स्टार्ट होगी। पहला क्या हुआ, पहले गार्ड ने विसल करी तब हुई ट्रेन स्टार्ट। तो विसल करने वाली चीज हो जाएगी सिंपल प्रेजेंट टेंस में। The train will not start until the guard blows the whistle, है ना, क्योंकि पहले वो विसल करेगा तब ट्रेन स्टार्ट होगी, तो ब्लोज हो जाएगा हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस में। So option number 3 is the correct answer. Clear है? 3 जिसने भी दिया था वेरी गुड, प्लस 2 करिएगा। गाइस स्कोर सब लोग बताएंगे, आप ही लोग की डिमांड पे हम सेशन लेकर आए हैं। अब आप लोग को भी मेरे साथ मेहनत करनी है क्योंकि ये मेहनत आप ही के लिए करी जा रही है, है ना। अब 464 का आंसर बताइए। I read a great deal of books. बहुत छोटा क्वेश्चन है, देखते ही समझ में आ जाएगा। I read a great deal of books, क्या होगा फटाफट बताइए, कमेंट करिए जल्दी से, जल्दी से बताएंगे आंसर। 464, छोटा सा स्टेटमेंट है, कोई एरर दिख रही है? एरर दिख रही है तो जल्दी से बताइएगा क्या एरर दिख रही है, क्योंकि मुझे तो कोई एरर नहीं दिख रही है इसमें। ठीक है, सो मेरे अकॉर्डिंग आंसर नंबर 4, ऑप्शन नंबर 4 is the correct answer. No error, कोई एरर नहीं है स्टेटमेंट में। ठीक है, सही आंसर दिया था तो प्लस टू करिएगा, गलत दिया था तो माइनस वन। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। The next question is 465, which says the Indians are genetically incapable of being good or outstanding sportsmen. 465 को बताइए।
जल्दी से देखकर सेंटेंस को भावनाओं में मत बहिएगा, सिर्फ आपको एरर ढूंढनी है, इसमें एरर ढूंढनी है और बताइए। The Indians are genetically incapable of being good और आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन। क्या होगी इसमें एरर? आंसर बताइए फटाफट से। मिल रही है कोई एरर? मुझे तो नहीं मिली। बिल्कुल बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Option number 4 is the correct answer, no error. Option number 4 answer सही है, सही दिया था तो प्लस टू करिए, गलत आंसर दिया था तो माइनस वन। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 466, equator divides the earth into two hemispheres. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए आंसर, बताइए आंसर। कहीं पे अपना स्कोर नोट करते जाइएगा, या तो कोई पेन उठा लीजिए, हाथ पे ही लिखते जाइएगा। स्कोर्स गाइस मुझे हर स्टूडेंट बताएगा, हर स्टूडेंट का स्कोर मैं खुद देखूंगी, रिप्लाई करूंगी सबका, ठीक है ना। तो equator divides the earth into two hemispheres. Guys जब भी हम अर्थ के पॉइंट्स की, जो इमेजिनरी पॉइंट्स हैं, इमेजिनरी लाइंस होती हैं अर्थ की, तो जब उनकी बात करते हैं, उनका नाम लेते हैं, तो हमेशा उनके पहले डेफिनेट आर्टिकल द लगता है, ठीक है। जब भी हम equator, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, North Pole, South Pole, जिनकी भी बात करते हैं तो हमेशा उसके पहले क्या लगता है? आर्टिकल द। तो क्या हो जाएगा? The equator, sorry, um, yes, the equator divides the earth into two hemispheres. So option number 1 is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाता है करेक्ट आंसर। ठीक है, कूल। कोई कंफ्यूजन होगी तो पूछ लीजिएगा, कंफ्यूजन भी क्लियर करते रहिएगा, सारी डाउट्स आपकी कमेंट्स में क्लियर करी जाएंगी, तो कमेंट करिएगा या फिर सेशन के बाद आप कमेंट कर सकते हैं, आई विल रिप्लाई। ठीक है, अब 467 पे देखिए, Shubha is living in Chennai since 1987। बहुत इंपॉर्टेंट रूल लग रहा है इसमें भी। Shubha is living in Chennai since 1987, क्या होगा आंसर? फटाफट से बताइए। अब मैंने आपको रूल बताया था, रूल मैंने क्या बताया था कि जो सिंस होता है गाइस हमेशा परफेक्ट टेंसेस में यूज होता है। सिंस हमेशा परफेक्ट टेंस में यूज होता है, ये तो आप नोट कर लीजिए, पत्थर की लकीर मान लीजिए। अब शुभा चेन्नई में रह रही है 1987 से, मतलब क्या है कि अब भी रह रही है 1987 से अभी तक वो चेन्नई में ही रह रही है। तो इस केस में टेंस कौन सा यूज होगा? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, क्योंकि 1987 से अभी तक वो चेन्नई में ही रह रही है। तो क्या हो जाएगा? Shubha has been living in Chennai since 1987। Option number 2 is the correct answer.
ठीक है, इस तरीके से ऑप्शन नंबर टू हो जाता है करेक्ट आंसर। सही आंसर किया है तो प्लस टू करिएगा स्कोर, गलत दिया है तो माइनस वन। स्कोर बिल्कुल ऑनेस्टली करेंगे क्योंकि आप ये अपने खुद को दिखा रहे हैं, है ना, मुझे तो दिखा ही रहे हैं, मुझे ये पता चलना चाहिए कि किस तरीके से आप इम्प्रूव कर रहे हो। अब देखिए 468, this errors are made by foreigners. इससे इजी क्वेश्चन किसको मिलेगा? एंड गाइज ये सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं किरण के। किरण बुक सबसे अच्छी बुक है SSC के लिए एंड सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। SSC में आपको पता है कितने रिपीट होते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो लेवल आपको SSC में यही मिलने वाला है, इसी वजह से हम आपको इस लेवल के क्वेश्चन करवा रहे हैं। हार्ड क्वेश्चंस भी मिलेंगे, इजी भी मिलेंगे। तो अब इसमें देखिए एरर्स प्लूरल है ना, तो दिस, दिस का प्लूरल यहाँ पर यूज होगा। दिस का प्लूरल क्या होता है? दीज। तो प्रोनाउन कौन सा यूज हो जाएगा? दीज हो जाएगा। These errors are made by foreigners. Clear है? So option number one is the correct answer. One जिनने भी दिया था very good, one is the correct answer. ठीक है, स्कोर अपडेट करिए फटाफट से। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 469 पे। 469 बोलता है on entering the crowding room I could not see one person whom I knew. भीड़ भाड़ वाले रूम में एंटर करने पे मैंने देखा कि मुझे एक भी इंसान ऐसा नहीं दिख रहा था जिसको मैं जानता था। On entering the crowding room I could not see one person whom I knew. What should be the correct option? जल्दी से कमेंट करिए फटाफट से। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, रूम है नाउन, रूम को, रूम की को मॉडिफाई कर रहा है क्राउडिंग, तो यहाँ पर क्राउडिंग एक एडजेक्टिव होना चाहिए, है ना। क्राउडिंग एक, एक एडजेक्टिव होगा तो रूम के पहले क्राउडिंग नहीं आएगा, क्या आएगा? क्राउडेड आएगा। एडजेक्टिव फॉर्म क्या होता है? क्राउडेड होता है। So on entering the crowded room, भीड़ भाड़ वाला रूम, तो crowded room I could not see one person whom I knew. Option number one is the answer. ठीक है, option number one is the answer, जिसने भी दिया था वेरी गुड। स्कोर अपडेट करिए। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 470 पे। Sundar is getting married with Sita. फटाफट से आंसर बताएंगे। छोटा सा स्टेटमेंट है, पाँच सेकंड भी हार्डली नहीं लगने चाहिए इसमें, क्योंकि कंसेप्ट की बात है। सारे कंसेप्ट जितने भी इंपॉर्टेंट है सबको नोट करते चलिएगा, सिर्फ concept. Sundar is getting married to Sita. अब गाइस फिक्स्ड प्रपोजिशन का क्वेश्चन है, मैरिड के बाद हमेशा प्रपोजिशन टू आता है, याद रख लीजिए, नोट कर लीजिए, मैरिड के बाद हमेशा प्रपोजिशन टू आता है। Sundar is getting married to Sita होगा, ना कि with Sita. So option number three is the correct answer. देखिए कितना छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन कंसेप्ट कितना इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे SSC में। ठीक है, so so Sundar is getting married to Sita. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 471। He studied so hardly he was sure of passing.
उसने बहुत मेहनत से पढ़ाई करी है, सो वो पास होने के लिए श्योर है। क्या होगा आंसर, जल्दी बताइए। दो वर्ड्स होते हैं गाइस, पहले भी मैंने बताया है, अगर आप भूले ना हो तो। एक है हार्ड, एक है हार्डली। क्या डिफरेंस होता है दोनों में? हार्ड का मतलब है कठोर, बहुत ज़्यादा, है ना। तो उसने बहुत कठोर पढ़ाई करी, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करी, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगा के हार्ड वर्क से उसने पढ़ाई करी। और हार्डली का मतलब क्या होता है? नेग्लिजिबल या ना के बराबर, है ना। I can hardly listen you बोलते हैं, I can hardly listen you, I am hardly left with any money. तो हार्डली का मतलब होता है ना के बराबर। इस जगह पर क्या होगा, अब वो पास करने के लिए श्योर है तो ना के बराबर तो पढ़ाई उसने करी नहीं है, उसने बहुत मेहनत से, बहुत कठोर परिश्रम करके पढ़ाई करी है। So hard should be the term, hard replace करेगा हार्डली को। So option number two is the correct answer. Clear है? He studied so hard, he was sure of passing. Clear है? कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा। स्कोर अपडेट कर रहे हैं ना, स्कोर अपडेट करते रहिएगा। अब question number 472, if you are coming home tomorrow let me know at what time I can expect you. जल्दी से बताइएगा 472 का, फटाफट से बताइए। किरण बुक आपकी गाइस पूरी सॉल्व करवाई जाएगी। जैसे ही common errors ख़त्म होगा, बहुत लोगों का कहना है कि पी क्यू आर एस करवाइए, तो हम पी क्यू आर एस भी बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। या तो हम ऐसा कर लेंगे कि एक सेशन पी क्यू आर एस का रखें, एक सेशन common errors का रखें। आप लोग सजेशन दीजिए, क्योंकि आप लोग का सजेशन माने जाते हैं। अब देखते हैं question, if you are coming home tomorrow let me know at what time. अब यहाँ पर, यहाँ पे कोई पॉजिटिव प्रोनाउन की ज़रूरत तो है नहीं, है ना, तो क्या हो जाएगा, if you are coming home. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देख कर ही समझ में आ रहा होगा। If you are coming home tomorrow let me know at what time I can expect you. So option number 1 is the correct answer. ठीक है, कोई डाउट हो तो पूछिए। Option number 1 is the correct answer. If you are coming home tomorrow let me know at what time I can expect you. Clear है? अब क्वेश्चन नंबर 473, though we both are of same height, you are more heavier than I. जल्दी से बताइए 473, though we both are of same height, you are more heavier than I. अब यहाँ पर heavier क्या है, कंपैरेटिव डिग्री है, और more भी क्या है, कंपैरेटिव डिग्री है। तो क्या दो कंपैरेटिव डिग्री साथ में आती हैं? नहीं आती हैं, तो मोर हट जाएगा, सिर्फ हेवियर आएगा। Though we both are of same height, you are heavier than I. ठीक है, हालांकि हम दोनों की हाइट सेम है लेकिन तुम मुझसे ज़्यादा भारी हो, मुझसे ज़्यादा हैवी हो। ठीक है, तो हैवियर आएगा, मोर हट जाएगा। Option number 2 is the correct answer. जिनने भी सही आंसर दिया था स्कोर अपडेट करिएगा विद प्लस टू एंड गलत आंसर वाले माइनस वन। अब जल्दी देखते हैं क्वेश्चन नंबर 474। After raising the flag to inaugurate the sports meet, the chairman gave a long speech. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। After raising the flag to inaugurate the sports meet, the chairman gave a long speech. Guys, flag को हम राइज नहीं करते हैं, फ्लैग को हम रेस करते हैं। क्या मतलब होता है रेस का? रेस का मतलब होता है किसी चीज़ को ऊंचाई पे उठाना, किसी चीज़ को ऊंचा करना। तो फ्लैग हमेशा रेस किया जाता है, याद रखिएगा। आफ्टर रेजिंग द फ्लैग क्या हो जाएगा? रेस, राइजिंग को रिप्लेस करेगा R A I S I N G, raising. Clear है? So after raising the flag to inaugurate the sports meet, the chairman gave a long speech. Option number 1 is the correct answer. ठीक, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 475 पे। स्कोर्स अपडेट करते रहिए, स्कोर्स मुझे लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। He is fat than me, जल्दी से, सिर्फ देखते ही समझ में आ जाएगा ये क्वेश्चन, 2-3 सेकंड का क्वेश्चन है यार, हार्डली, जल्दी से बताओ। He is fatter than me, हमेशा। अब देखिए यहाँ पर ये सब्जेक्टिव है ना, सब्जेक्टिव केस है, तो कंपैरिजन में यहाँ पे भी सब्जेक्टिव केस आएगा। He is fatter than me नहीं होगा, he is fatter than I होगा। मी तो ऑब्जेक्टिव केस हो जाता है, सब्जेक्टिव केस ही आएगा। He is fatter than I, option number 3 is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 हो गया है सही जवाब। स्कोर अपना अकॉर्डिंगली अपडेट करिए, प्लस टू या माइनस वन जैसा भी आपका आंसर रहा है। अब क्वेश्चन नंबर 476, every child in the class are wearing sandals today. Guys एक चीज़ आप लोग बहुत बोलते हैं कि मैम आप सामने अपनी शक्ल दिखा दिया करिए, ज़्यादा होता है कम्युनिकेशन, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होती है। लेकिन गाइस कुछ प्रॉब्लम्स हैं अभी, अभी हम स्टूडियो से सेशन नहीं ले रहे हैं, हम घर से सेशन ले रहे हैं, तो थोड़ा बहुत अभी हम भी मेहनत कर रहे हैं, किस तरह एडजस्ट कर रहे हैं, आप लोग भी करिए। जैसे ही ये चीज़ें ओवर होती हैं, पैंडमिक ख़त्म होता है, हम फिर से बैक टू स्टूडियो पहुंच जाएंगे एंड वहाँ से सामने लाइव क्लासेस होंगी आपकी, सो डोंट वरी। लेकिन तब तक लॉस नहीं करना है, तो पढ़ाई आपको करते रहनी है। क्वेश्चंस आपके होने चाहिए, आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, यही हमारा मोटिव है। डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।
क्योंकि जैसे ही ओवर हो रहा है ये पैंडमिक, SSC की भी नोटिस आ चुकी है, बोला है कि कोई भी एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा, पोस्टपोन होंगे एग्ज़ाम्स, और आपको फिक्र भी नहीं करनी है क्योंकि SSC की नोटिस में ये मेंशन था कि आपको कोई भी एग्ज़ाम है, CGL का मेंस है या कोई भी एग्ज़ाम है, आपको डेट बता दी जाएगी एक मंथ पहले। तो रश नहीं करना पड़ेगा आपको कि भाई तुरंत ही एग्ज़ाम आ गया है, हम कैसे तैयारी करें। एक मंथ पहले SSC आपको नोटिस के ज़रिए अनाउंस कर देगा है, हम भी कोशिश करेंगे आपको अपडेट कर दें कि जब भी एग्ज़ाम्स होने वाले होंगे उसकी डेट से। तो फिक्र मत करिए, सिर्फ अपने आप को तैयारी करते चलिए। 476 का आंसर बताइए। Every child in the class are wearing sandals. अब रूल क्या कहता है, ईच, एवरी, आइदर, नाइदर, इन सब के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब लगती है, ठीक है, इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब लगती है। तो every child in the class is wearing sandals, important rule है। ईच, एवरी, आइदर, नाइदर सबके साथ सिंगुलर वर्ब लगेगी। So option number 2 is the correct answer, ठीक है। ऑप्शन नंबर 2 हो गया है आंसर, सही दिया था तो वेरी गुड, गलत दिया था तो माइनस वन करिए। अब चलिए देखते हैं 477, I and him are very good friends. Concept सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। I and him are very good friends, क्या हो जाएगा इसमें? I and him are very good friends. Pronouns में गाइज एक रूल मैंने आपको बताया था 3 2 1, सिर्फ आपको याद रखना है 3 2 1। 3 2 1 क्या है? 3 है थर्ड पर्सन, 2 है सेकंड पर्सन एंड 1 है फर्स्ट पर्सन। रूल क्या होता है कि जब भी ये तीनों साथ में आते हैं तो सबसे पहले थर्ड पर्सन आता है, फिर सेकंड पर्सन आता है, फिर फर्स्ट पर्सन आता है। यहाँ पे सेकंड पर्सन नहीं है तो क्या हो जाएगा, 2 1 हो जाएगा, है ना। एंड दोनों अगर सब्जेक्टिव में है तो दोनों सब्जेक्टिव में रहेंगे, ऑब्जेक्टिव में है तो दोनों ऑब्जेक्टिव में रहेंगे। यहाँ पर आई सब्जेक्टिव में है तो हिम नहीं होना चाहिए, ही होना चाहिए, पहली चीज़, वो भी सब्जेक्टिव होगा। दूसरी चीज़, रूल फॉलो करेगा, सीक्वेंस फॉलो करेगा 2 1 का, तो क्या हो जाएगा, he and I, he and I are very good friends. So option number 1 is the correct answer. समझ में आएगा, इस 2 1 का सीक्वेंस फॉलो होगा एंड दोनों ही सब्जेक्टिव आएंगे। क्लियर है? अब 478, one should look after their parents. सारे क्वेश्चंस गाइस बहुत ही स्मॉल हैं, छोटे हैं, लेकिन रूल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड इन्हीं रूल्स पे SSC में क्वेश्चंस बनते हैं। अगर एग्जैक्टली यही क्वेश्चन नहीं आता है तो थोड़ी बहुत लैंग्वेज चेंज होंगी, लेकिन रूल यही लगेगा। सो 478 का आंसर फटाफट से दीजिए। One should always look after their parents. Subject यहाँ पर वन है तो प्रोनाउन इसी के लिए तो यूज़ होगा।
देयर पेरेंट्स की जगह पर क्या हो जाएगा? One's parents. Possessive pronoun, pronoun भी वन के लिए ही तो आएगा ना, क्योंकि नाउन क्या है? वन है। One should look after one's parents. So option number 3 is the correct answer. Clear है? 3 हो गया हमारा सही जवाब। स्कोर अपडेट करिए फटाफट से, लास्ट में कैलकुलेट करके मुझे ज़रूर बताएगा हर एक स्टूडेंट स्कोर, एंड जिसका हाईएस्ट होगा मैं कल उसका नाम अनाउंस करूंगी। कल मतलब परसों, जब भी कॉमन एरर का सेशन नेक्स्ट होगा परसों होगा, तो मैं नाम ज़रूर अनाउंस करूंगी द हाईएस्ट स्कोरर। अब she placed the offering to God in the altar, जल्दी से बताइए, she placed the offering to the God in the altar. अब गाइज याद रखिएगा ऑल्टार के पहले हमेशा या तो ऑन लगता है या तो एट लगता है। ऑल्टार होता क्या है? ऑल्टार वो चीज़ होती है गाइज जिस पे भगवान की मूर्ति रखी होती है एंड जिस पे हमको जो चीज़ चढ़ानी होती है, भगवान को जो चीज़ ऑफरिंग्स होती हैं वो जिसके साथ, जिसके ऊपर हम रखते हैं उसको बोला जाता है ऑल्टार। तो ऑल्टार के पहले प्रपोजिशन ऑन लगेगा या फिर एट लगेगा हमेशा। She placed the offering to the God on the या फिर at the altar. So option number 1 is the correct answer. Sorry, sorry, option number 3 is the correct answer. ठीक है, अगर 3 आपने दिया तो वेरी गुड, कर लीजिएगा प्लस टू, गलत हो गया तो कोई बात नहीं, माइनस वन। अब अपना मुझे स्कोर बताएंगे जल्दी से, फटाफट से स्कोर करिए कैलकुलेट एंड मुझे बताइए आउट ऑफ 36 आपका क्या स्कोर रहा है। हमने पूरे 18 क्वेश्चंस किए हैं फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 462 से 479 तक। 480 ऑनवर्ड्स करेंगे हम नेक्स्ट सेशन में। सो बी देयर, टाइम वही है 11 ए एम। vocabulary के सेशन भी गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो alternative days vocabulary and alternative days आपके common errors. फटाफट से स्कोर बताइए, नेक्स्ट सेशन में हाईएस्ट स्कोरर आपका अनाउंस होगा। अब गाइस प्रिपरेशन आप कर रहे हो घर में बैठे, अगर आपको बहुत सारे एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो आपको सिर्फ ऐप डाउनलोड करना है हमारा yourclasses, जिस पे आपको डिजी बुक्स मिलेंगी डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की, जिस पे टॉपिक वाइज आपका subject wise plus level wise आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस मिलेंगे। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो वर्ड टू वर्ड हमारे डिजी बुक्स के आए भी हैं एग्जाम में। आप जाएंगे प्ले, प्ले स्टोर पे, आप रिव्यूज़ देखेंगे, आपको खुद पता चलेगा कि इट्स द रियलिटी। ठीक है, अब आपको अगर इस टाइम लॉकडाउन के टाइम हम ऑफर भी चला रहे हैं, अगर आप बाय टेन कोड यूज़ कर रहे हैं तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिल रहा है। सो यूज़ कोड बाय टेन एंड सबसे अच्छा टाइम है अपना टाइम यूटिलाइज करने का, खुद को बाकियों से एक स्टेप आगे करने का, क्योंकि ये टाइम का आपने यूटिलाइजेशन नहीं किया तो आपने बहुत चीज़ें खो देंगे आप। ठीक है, तो चलिए फिर प्रिपरेशन करते रहिए, में पढ़ाई करते रहिए, ध्यान रखिए अपना। Bye bye and take care.